क्या आप भी अपने चेहरे को टाइट रखना चाहते हो, लिफ्ट अप करना चाहते हो? क्योंकि टाइट चेहरा ही यंग दिखता है, जवां दिखता है। कई लोग तो बोटॉक्स और फिलर्स करवा लेते हैं अपने चेहरे को यंग रखने के लिए, लेकिन हर कोई उसको अफोर्ड नहीं कर सकता। लेकिन शायद आप ये नहीं जानते कि पाँच रुपए के पत्थर से आप अपनी स्किन को टाइट रख सकते हो, यंग रख सकते हो। और ये चेहरे के एक्ने मुहासों को भी रिड्यूस करता है। अगर चेहरे के ऊपर ओपन पोर्स हो गए तो ये उसको भी मिनिमाइज़ करके हमारी स्किन को लिफ्ट अप करता है, चिकना बनाता है। नमस्ते जी, आप सभी का आपके अपने channel beauty with nature by Sunita Saini में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे। ये जो मैं आपको पाँच रुपये का जादुई पत्थर बता रही हूँ ना, ये क्या चीज़ है जानते हो? नहीं जानते तो मैं आपको बताती हूँ। ये है फिटकरी यानी कि एलम। ये आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। ये वो फिटकरी होती है जो जेंट्स लोग शेव करने के बाद अपने फेस के ऊपर रगड़ते हैं ना, ताकि जो ब्लड निकल रहा है या पोर्स ओपन हो गए वो मिनिमाइज़ हो जाएं। हमें वो ही फिटकरी चाहिए, लेकिन वो आपको गांठ में मिलेगी या बर्फ़ी के टुकड़े में मिलेगी। आपने उसको अच्छे तरीके से कूट के छान लेना है। देखिए मैंने कूट के छान रखा है। इसमें से हमें चाहिए चुटकी भर फिटकरी। फ्रेंड्स, फिटकरी हमारी स्किन को टाइट रखती है, looseskin को लिफ्ट अप करती है और ये हमारे चेहरे के एक्ने मुहासों को भी रिड्यूस करती है और इसके साथ साथ ये हमारे ओपन पोर्स को भी मिनिमाइज़ करती है। जब हमारे चेहरे के ओपन पोर्स मिनिमाइज़ हो जाते हैं तो हमारी स्किन यंग दिखने लग जाती है, क्योंकि जो ओपन पोर्स होते हैं उसकी वजह से भी हमारी स्किन ढीली दिखाई देती है। ठीक है जी, अब मैं इसमें ऐड करूँगी आधा चम्मच के करीब नारियल का तेल। फ्रेंड्स, अगर आपको नारियल का तेल सूट नहीं करता तो आप यहाँ पर जैतून का तेल ले लीजिए या विटामिन ई ऑयल का एक कैप्सूल ले लीजिए या बादाम का तेल ले लीजिए। जो भी आपको तेल सूट करे आप उसमें इसमें एक तेल ज़रूर ऐड कीजिए। फिटकरी लगाने से हमारी स्किन थोड़ी सी ड्राई हो जाती है और जिन लोगों की स्किन ऑलरेडी ड्राई है उनकी स्किन की ड्राइनेस ना बढ़े इसके लिए मैं इसमें ऑयल ऐड कर रही हूँ। लेकिन जिन लोगों की स्किन ऑयली है वो भी इसमें चार से पाँच बूंदे ऑयल की ज़रूर ऐड करें, चाहे वो कोई भी ऑयल ऐड कर लें। ठीक है जी, अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच के करीब गुलाब जल। गुलाब जल हमारी स्किन के पीएच लेवल को बैलेंस करता है और एक ही चम्मच ऐड कर रही हूँ aloe vera gel. ठीक है जी, aloe vera gel हमारी स्किन को हाइड्रेट रखेगी, मॉइस्चराइज रखेगी और गुलाब जल भी हमारी स्किन को बहुत अच्छे तरीके से हाइड्रेट रखता है। ये एंटी एजिंग से भी भरपूर होता है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच मसूर दाल का पाउडर।
फ्रेंड्स, मसूर दाल हमारी स्किन के रंग को साफ़ करती है, हमारी स्किन टोन को लाइट करती है, हमारे चेहरे के ऊपर glow भी लेकर आती है और इसके साथ साथ ये हमारी स्किन के ऊपर अगर सनबर्न हो गया है तो उसको भी ठीक करती है। ये नेचुरल तरीके से हमारी स्किन को मॉइस्चराइज भी करती है क्योंकि ये हमारी स्किन के अंदर नमी को बनाए रखती है। देखिए, फेस पैक बिल्कुल रेडी है। फेस पैक लगाने से आप पहले अपने फेस को साफ़ कर लेते हैं। मैं अपने फेस को साफ़ करने के लिए आधा चम्मच कच्चा दूध ले रही हूँ। इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी aloe vera gel. फ्रेंड्स, बहुत ही कम मात्रा में एलोवेरा चाहिए, आधा चम्मच से भी कम। ठीक है जी, इसको हमने अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। जिन लोगों की स्किन ऑयली है वो चाहे इस स्टेप को स्किप कर दें, लेकिन जिन लोगों की स्किन ड्राई है या नॉर्मल है वो इस स्टेप को ज़रूर फॉलो करें। इससे अब हम अपने फेस को अच्छे तरीके से साफ़ करेंगे। और इसका मतलब फ्रेंड्स, अगर आपके फेस के ऊपर किसी तरह का कोई मेकअप लगा था या धूल मिट्टी लगी थी तो इस स्टेप को करने से पहले आप अपने फेस को अपने किसी भी फेस वॉश से वॉश कर लीजिए या कच्चे दूध से किसी से भी वॉश कर लीजिए, उसके बाद ही इस स्टेप को फॉलो कीजिए। इससे हमने अपने चेहरे के ऊपर एक डेढ़ मिनट मसाज देनी है, बहुत ही लाइट हैंड से, या आ, अगर आप मसाज नहीं देना चाहते तो आप इसको लगाकर दो मिनट छोड़ दीजिए और उसके बाद अपना फेस पैक लगाएं। ठीक है जी, ये स्टेप ज़रूर फॉलो करें। देखिए दो मिनट हो गए हैं, अब मैं अपना फेस पैक लगा लूँगी। फ्रेंड्स, इस फेस पैक को लगा कर देखिए, आप इसको डेली भी लगा सकते हो। जो लोग फिटकरी का पहली बार इस्तेमाल करेंगे वो बस इस बात का ध्यान रखें कि फिटकरी अगर आपने कभी लगाई नहीं है तो आपको ये भी नहीं पता होगा कि वो आपकी स्किन को सूट करेगी या नहीं करेगी। इसके लिए आप थोड़ा सा फेस पैक पहले बना लीजिए और उसका पैच टेस्ट करके देख लीजिए। यहाँ पर लगा लीजिए, एक दिन वेट कीजिए। अगर जहाँ पे आपने इस फेस पैक को लगाया वहाँ पर दाने नहीं निकलते या रेडनेस नहीं आती या आपको खुजली ईचिंग नहीं होती, it means ये फेस ये फेस पैक आप आसानी से लगा सकते हो, ये आपकी स्किन को सूट करेगा। फ्रेंड्स, जिन लोगों का चेहरा गर्मियों में धूप की वजह से टैन होने लग जाता है, काला पड़ने लग जाता है, वो भी इसका इस्तेमाल करें। ज़रूरी नहीं है जिन लोगों ने स्किन को टाइट रखना है या जिनके चेहरे के ऊपर एक्ने मुहासे निकल रहे हैं वो ही इस फेस पैक को लगाएं। फ्रेंड्स, जिन लोगों की स्किन के ऊपर और प्रॉब्लम्स भी है, चेहरे के ऊपर दाग धब्बे हैं या कालापन आ गया है या सनबर्न हो गया है, ये उसको भी बहुत सॉफ्टली रिमूव करता है। इसीलिए ये फेस पैक हर स्किन टाइप के लोग लगा सकते हैं, हर स्किन प्रॉब्लम के लोग लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो देखते देखते अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। एक बात और आपको बोलूँगी कि आपने फिटकरी की मात्रा का पूरा ध्यान रखना है। आपने फिटकरी को आधा चम्मच नहीं लेना, सिर्फ चुटकी भर लेना है। चुटकी भर ही इनफ है हमारी स्किन के ऊपर रिजल्ट दिखाने के लिए। अच्छे रिजल्ट के लिए आप इसको डेली लगाइए, रेगुलर लगाइए, 10 मिनट लगाइए, उसके बाद अपने फेस को सादे पानी से वॉश कर लीजिए। और जब आप करोगे, जब आपको इसके रिज़ल्ट मिलेंगे, मेरा दावा है कि आप इसको कभी छोड़ोगे नहीं। फ्रेंड्स, एक बात तो ये हुई कि facepack ज़रूर लगाइए। दूसरी बात आपको मैं बता दूं कि आप अपने खाने पीने का पूरा ध्यान रखिए, खूब सारा पानी पीजिए। आजकल गर्मियाँ हैं, सर्दियों में तो कई लोग इग्नोर मार देते कि नहीं प्यास ही नहीं लगी तो हमने पानी नहीं पीना, लेकिन गर्मियों में ऐसा इग्नोर बिल्कुल नहीं चलेगा। अगर आप चाहते हो कि आपकी स्किन हाइड्रेट रहे, आपकी स्किन के ऊपर भी glow रहे, इसलिए आपने पानी का ध्यान रखना है, हरी सब्जियां खानी है, सलाद खाना है और इसके साथ साथ थोड़ी बहुत एक्सरसाइज भी बहुत ज़रूरी है। जब आप रात को सोते हो तो अपने फेस को वॉश ज़रूर किया कीजिए और उसके बाद कोई ना कोई क्रीम ज़रूर लगाया कीजिए। चाहे आप एंटी एजिंग क्रीम लगा लीजिए, विटामिन सी क्रीम लगा लीजिए या विटामिन ई क्रीम, कोई भी क्रीम लगाइए, लेकिन फेस को वॉश करने के बाद स्किन को मॉइस्चराइज ज़रूर किया कीजिए, ठीक है जी, ताकि जब रात को आपकी स्किन रिपेयर हो तो उसकी स्पीड दोगुनी हो जाए और आपकी स्किन लंबे समय तक यंग भी रहे और glow भी करे। देखिए फ्रेंड्स, facepack लग चुका है। अब मैं आपको मिलती हूँ 10 मिनट के बाद। देखिए फ्रेंड्स, 10 मिनट हो गए हैं, मैं साफ करके दिखाती हूँ, आप रिज़ल्ट देखिए। आपको अपनी स्किन टाइट होती फील होगी, आपकी स्किन फर्म होती आपको महसूस होगी, चेहरे के ऊपर इतना खूबसूरत glow आएगा जिसको देखकर आप बहुत ज़्यादा खुश होने वाले हो। फ्रेंड्स, facepack थोड़ा ड्राई हो गया है। अब मैं अपने फेस को वॉश करके आती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको इसका फाइनल रिज़ल्ट। रिज़ल्ट देख सकते हो फ्रेंड्स, बहुत ही खूबसूरत रिज़ल्ट है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। अब टाइम अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने का। मैं अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए अपनी वाट-, राइस वाटर की क्रीम लगा रही हूँ। आप भी अपने फेस को वॉश करने के बाद स्किन को मॉइस्चराइज़ ज़रूर किया कीजिए।
तो फिर मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।